ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ।
ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਉਠਾ ਕੇ ਬੋਲੋ, ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਮੈਨੂੰ ਯੀਸ਼ੂ ਦੀ ਲੋੜ ਆ। ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ, ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਬੋਲੋ, ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਯੀਸ਼ੂ ਦੀ ਲੋੜ ਆ। ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਸਾਮਰਥੀ ਨਾਂ ਚ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ। ਸਭ ਜਨ ਬੈਠ ਜਾਏਂਗੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ? ਮੈਂ ਕੀ ਗੱਲ ਸਮਝਾਉਂਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬੜਾ ਪੈਸਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪੈਸਾ ਕਮਾਓਗੇ। ਨੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਦੀ ਲੋੜ ਆ? ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ, ਬੋਲੋ ਯੀਸ਼ੂ ਦੀ। ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਬੋਲੋ, ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਤੂੰ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਾਰ-ਬਾਰ ਅੰਗੀਕਾਰ ਕਰੋ, ਅੰਗੀਕਾਰ ਕਰੋ, ਅੰਗੀਕਾਰ ਕਰੋ। ਕਹੋ ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਬੋਲੋ ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਸਿਰਫ, ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਤੇਰੀ ਲੋੜ ਆ। ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਸਾਮਰਥੀ ਨਾਂ 'ਚ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ। ਆਪਣੀ ਬਾਈਬਲ ਨੂੰ ਉੱਚਾ ਉਠਾਓ, ਬੋਲੋ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਇਹ ਤੇਰਾ ਜੀਵਤ ਕਲਾਮ ਹੈ, ਜੋ ਕੁਛ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਮੇਰੇ ਲਈ ਲਿਖਿਆ, ਮੈਂ ਉਹੀ ਬਣੂੰਗਾ ਜੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ। ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਸਾਮਰਥੀ ਨਾਂ 'ਚ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ। ਕਿੰਨੇ ਜਣੇ ਅੱਜ ਖੁਸ਼ ਆ? ਤਾਲੀ ਵਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਦੱਸੋ। ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਖੋਲਾਂਗੇ ਮੱਤੀ ਦੀ ਅੰਜੀਲ, ਮੈਥਿਊ 6 ਉਹਦੀ 1 ਤੋਂ 17 ਤੱਕ ਮੈਂ ਹੀ ਪੜਾਂਗਾ। लिखा, सावधान रहो, तुम मनुष्यों को दिखाने के लिए अपने धर्म के काम ना करो, नहीं तो अपने स्वर्गीय पिता से कुछ भी फल ना पाओगे। इसलिए जब तू दान करे तो अपने आगे तुरही ना बजवा, जैसे कपटी सभाओं और गलियों में करते हैं, ताकि लोग उनकी बड़ाई करें। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वे अपना प्रतिफल पा चुके। परंतु जब तू दान करे तो जो तेरा दाहिना हाथ करता है उसे तेरा बायां हाथ ना जानने पाए, ताकि तेरा दान गुप्त रहे और तब तेरा पिता जो स्वर्ग में देखता है तुझे प्रतिफल देगा। जब तू प्रार्थना करे तो कपटियों के समान हो ना हो, क्योंकि लोगों को दिखाने के लिए आराधनालयों में और सड़कों के मोड़ों पर खड़े होकर प्रार्थना करना उनको अच्छा लगता है। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वे अपना प्रतिफल पा चुके। परंतु जब तू प्रार्थना करे तो अपनी कोठरी में जा और द्वार बंद करके अपने पिता से जो गुप्त में है प्रार्थना कर, तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता तुझे प्रतिफल देगा। प्रार्थना करते समय अन्य जातियों के समान बक बक ना करो, क्योंकि वे समझते हैं कि उनके बहुत बोलने से उनकी सुनी जाएगी। इसलिए तुम उनके समान ना बनो, क्योंकि तुम्हारा पिता तुम्हारे मांगने से पहले ही जानता है कि तुम्हारी क्या क्या आवश्यकता है। अन तुम इस रीति से प्रार्थना किया करो, हे हमारे पिता, तू जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसी स्वर्ग में पूरी होती वैसे पृथ्वी पर पूरी हो। हमारी दिन भर की रोटी आज हमें दे, और जिस प्रकार हमने अपने अपराधियों को क्षमा किया वैसे ही तू भी हमारे अपराधों को क्षमा कर, और हमें परीक्षा में न ला, परंतु बुराई से बचा, क्योंकि राज्य और पराक्रम और महिमा सदा तेरी है। आमीन। इसलिए यदि तुम मनुष्य के अपराध क्षमा करोगे तो तुम्हारा स्वर्गीय पिता भी तुम्हारे अपराध क्षमा करेगा, और यदि तुम मनुष्यों के अपराध क्षमा ना करोगे तो तुम्हारा पिता भी तुम्हारे अपराध क्षमा ना करेगा। जब तुम उपवास करो तो कपटियों के समान तुम्हारे मुंह पर उदासी ना छाई रहे, क्योंकि वे अपना प्रतिफल, वे अपना मुंह बनाए रखते हैं, ताकि लोग तुम्हें उपवासी जाने। ये मैं तुमसे सच कहता हूं कि वे अपना प्रतिफल पा चुके हैं। परंतु जब तू उपवास करे तो अपने सर पर तेल मल और मुंह धो, ताकि लोग तुम्हें, लोग नहीं परंतु तेरा पिता जो गुप्त में है तुझे उपवासी जाने। इस दशा में तेरा पिता जो गुप्त में देखता है तुझे प्रतिफल देगा। सब बोलो आमीन। बोलो परमेश्वर, ये वचन मेरी आत्मा में बोया जाए और इस वचन को सिर्फ मैं सुनने वाला नहीं बल्कि इसके अनुसार चलने वाला, सौ गुना फल लेके आने वाला और दूसरों के साथ शेयर करने वाला बनूं। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में मांगता हूं। कितने लोग वचन को शेयर करते हैं? मोबाइल किन, किस किस के पास है? है? निकालो अपने फोन और यूट्यूब को शेयर करो।
सब्सक्राइब करो चैनल, क्योंकि जो आप बोल रहे हैं उसको प्रैक्टिकली करो, फिर उसी चीज का फायदा होगा। अपने फोन को निकालो। ये ये मुझे पवित्र आत्मा ने आज बोला कि जाके बोल लोगों को कि फोन निकालो और यूट्यूब को फेसबुक में शेयर करो। हो गया? आज से आप डबल ब्लेस हैं यीशु मसीह के सामर्थी नाम में। बाइबल में प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा कि जाओ सब जातियों को मेरी शिक्षा जो मैंने तुम्हें सिखाई, सब जातियों में जाओ, लोगों को बताओ, जो विश्वास करे उनको पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो और उन्हें चेला बनाओ। बहुत सारे लोग हैं, तुम तुम में से बहुत सारे लोग हैं वो जा नहीं सकते, पर इन दिनों में परमेश्वर ने मुझे और आपको इतने अच्छे दिनों में पैदा किया कि हम घर बैठे ही पांच हजार लोगों के पास परमेश्वर का वचन भेज सकते हैं। एक फेसबुक आईडी के द्वारा पांच हजार लोग उसके साथ अटैच हो सकते हैं। तो परमेश्वर की कृपा से परमेश्वर के अच्छे अच्छे दास हैं। मैं नहीं कह रहा मैं ही, मुझसे सारे बेटर हैं, मैं सबसे निकम्मा हूं। जो भी वचन आपको अच्छा लगे उस वचन को शेयर जरूर करो, किसी भी दास का उसको शेयर करो। और आप जानते हैं आपकी आईडी के साथ पांच हजार लोग अटैच हैं। तो जब आप रोज एक वचन को किसी परमेश्वर के दास के द्वारा सुनाया गया वचन जब शेयर करते हो तो पांच हजार लोगों तक पहुंचता, पहुंचता कि नहीं पहुंचता? ऊंची बोलो। तो हो नहीं सकता अगर आप ड्यूटी कर रहे हो अपनी तो वो पांच हजार लोगों के जीवन में चेंज ना आए। कभी ना कभी, चाहे लोग जितनी मर्जी नफरत करते हैं परमेश्वर के वचन को, कभी ना कभी कोई ना कोई ऐसी बात उनके मन को लगेगी कि वो चखेंगे भी और खाएंगे भी। तो जब खाएंगे तो परमेश्वर का वचन स्वादिष्ट है और दो धारी तलवार से तीखा। ये इतना डीप जा सकता, दुनिया की कोई चीज भी डीप नहीं जा सकती।
डीप नहीं जा सकती। लेकिन कई लोग क्या करते हैं, दूसरी चीजों को इतना शेयर करते हैं पर परमेश्वर के वचन को कम शेयर करते हैं। किसी की लड़ाई हो जाए फटाफट, एक्सीडेंट फटाफट, और कोई बात फटाफट शेयर करते, पर परमेश्वर का वचन आप शेयर नहीं करते। ये आपको और मुझे हुक्म है वचन को शेयर करना। कहता जाओ सब जातियों को मेरी बातें बताओ। तो प्रभु यीशु मसीह की बात क्या, वो वचन जो पवित्र आत्मा ने एक परमेश्वर के दास को दिया और उसने बोला। वैसे तो पूरी बाइबल ही है, ये नहीं पूरी बाइबल की फोटो खींचो फोटो शेयर कर, क्योंकि वही शब्द रेमा शब्द होता जो पवित्र आत्मा के द्वारा दिया जाता। तो जो पवित्र आत्मा के द्वारा जो शब्द जो वचन दिया जाता उसको शेयर करो। और जब पांच हजार लोगों के पास पहुंचेगा तो आप देखोगे, आप अपने फोन के द्वारा ही, हो सकता साल में, हो सकता छह महीने में, हो सकता अपनी आखिरी साल तक आप पांच हजार लोगों को जब बचाओगे, वो स्वर्ग जाएंगे, तो धरती पे भी आपको घर बैठे उसका रिवार्ड मिलेगा और स्वर्ग में रिवार्ड मिलेगा यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। कितने जन ऑनलाइन बिजनेस करना चाहते हैं? है ना ये यीशु मसीह का बिजनेस, ऑनलाइन, ऑनलाइन बिजनेस। हर एक नेचुरल चीज जो अगर उसको शैतान यूज करता तो हम भी यूज कर सकते हैं प्रभु के लिए। तो मैंने पहले ही आपको ये बात कही कि परमेश्वर आपकी मजदूरी नहीं रखेगा। मेरी मजदूरी मुझे मेरे काम की देनी उसने, आपकी मजदूरी आपके काम की देगा परमेश्वर। तो अगर आप पांच हजार लोगों को प्रभु में ले आते हो, चाहे वो कहीं भी चर्च जाएं, तो जब वो स्वर्ग जाएंगे तो आप देखेंगे स्वर्ग में आपका घर बेटर ही होगा यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। तो इस बात को सीरियस लेना, आप वचन को शेयर करना अपने फोन के द्वारा। तो मैंने आते ही आपको एक बात बताई कि जिस चीज को आप यूज करते हैं परमेश्वर के लिए, वही चीज की प्रोटेक्शन परमेश्वर करता और उसको ही बढ़ाता। कहा कि नहीं कहा? अगर आप फोन को यूज करोगे परमेश्वर तो आईफोन दूर नहीं, लाख तक का फोन आपके पास होगा यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। ये मैं लालच नहीं दे रहा, ये परमेश्वर की मर्जी है। जब आप प्रभु को अपने आप को धर्मी दिखाते हो कि परमेश्वर मैं तेरी नजर में धर्म का काम किया, तेरे वचन को फैलाया, तो परमेश्वर क्या बोलता? फूलो फलो और धरती को भर दो। कहता कि नहीं कहता? ऊंची बोलो।
तो आज से किसी भी परमेश्वर के दास का जो आपको वचन, आत्मिक वचन लगे, जो आपकी स्पिरिट को टच करे, पहले तो आपकी ड्यूटी बनती जिस चर्च में जा रहे, परमेश्वर ने आपको वो चर्च दिया, उस चर्च में जो बोला जा रहा उसको शेयर करो, किसी की गवाही को शेयर करो, कोई वचन को शेयर करो, किसी सॉन्ग, सॉन्ग को शेयर करो कि कई सॉन्ग के द्वारा लोगों के जीवन बदले, सॉन्ग के द्वारा, वर्शिप के द्वारा। वर्शिप को शेयर करो, कुछ बातों को शेयर करो जो आपको अच्छी लगी। जब आप शेयर करोगे तो वो अगर आपको अच्छी लगी तो आपके जैसे और भी हजारों लोग होंगे इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में। तो आप उस, उसके छुटकारे का, उसकी आशीष का हिस्सेदार बन सकते हो। अपने हाथ को उठाओ, बोलो परमेश्वर आज मुझे ग्रेस दे ताकि तेरे वचन को मैं शेयर कर सकूं और अपने फोन के द्वारा ही कम से कम पाँच हजार लोगों को स्वर्ग लेके जा सकूं। बोलो बोलो, ये इस प्रार्थना को करो, इस प्रार्थना को करो। यीशु मसीह के सामर्थी नाम में मांगते सब बोलो आमीन। लिखा सावधान रहो, तुम मनुष्यों को दिखाने के लिए धर्म के काम ना करो, नहीं तो अपने स्वर्गीय पिता से कुछ भी फल ना पाओगे। हर एक चीज, हर एक काम, हर एक शब्द जो आप इस धरती पे करते हो उसका फल मिलता। अगर आप गलत काम कर रहे हो तो उसका फल मिलता, अगर आप सही काम कर रहे हो तो उसका भी फल मिलता। पर बाइबल हमें सिखाती कि कुछ फल धरती पे इंसानों के द्वारा मिलते हैं और कुछ फल आपके धर्म के कामों के परमेश्वर के द्वारा। फैसला आपके हाथ में होता। बाइबल में लिखा अगर आप धर्म के काम कर रहे हो, चर्च आ रहे हो, आप प्रार्थना कर रहे हो, आप रोजे रख रहे हो, आप बीज दे रहे हो, ये क्या धर्म के काम? बोलो धर्म के काम, बोलो धर्म के काम। अगर ये तीनों काम कर रहे हो, आप प्रार्थना करने वाले हो, आप रोजा रखने वाले हो, आप बीज देने वाले हो, आप दसवां हिस्सा देने वाले हो, तो ये धर्म के काम है। और बाइबल में लिखा इसका फल आपके हाथ में।
जहां तो इसका फल आप मनुष्यों से पा सकते हो, जहां तो इसका फल आप परमेश्वर से पा सकते हो। अगर आप चाहते हो कि मनुष्यों से मुझे फल मिले तो यह भी आपके हाथ में। अगर आप चाहते हो कि इसका प्रतिफल मुझे परमेश्वर से मिले तो यह भी आपके हाथ में। तो बाइबल में साफ क्लियर कर दिया कि अगर आप प्रार्थना करते हो लोगों को दिखाने के लिए, जो बाइबल में लिखा, तो आप फल पाओगे मनुष्यों से। मनुष्य आपकी प्रशंसा करेंगे, लोग आपको बड़ी बहुत प्रार्थना करने वाला। अगर आप फास्ट रखोगे तो बाइबल में जो मैं, मैंने पढ़ा लोगों को दिखाने के लिए, तो फल मिलेगा लोगों से। अगर आप बीज बेच रहे हो, दान दे रहे हो, तो फल मिलेगा वो मनुखों से, पर परमेश्वर से नहीं मिलेगा। बाइबल में लिखा अगर आप परमेश्वर से फल चाहते हो तो प्रार्थना करो गुप्त में। अगर आप फास्ट का, रोजों का फल चाहते हो तो रोजा रखो जैसे परमेश्वर के वचन में लिखा, गुप्त में। अगर आप अपने बीज का फल चाहते हो तो दान करो गुप्त में। गुप्त में आप दान करो। अगर आप गुप्त में आप दान करोगे तो बाइबल में लिखा आप अपने पिता से, स्वर्गीय पिता से फल पाओगे यीशु मसीह के सामर्थी नाम में। आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आप स्वर्गीय पिता से फल चाहते हो या मनुष्यों से फल चाहते हो। मनुष्यों से फल तो उसी टाइम मिल जाता। आप किसी को जाके बता दो मैं, मैंने तीन घंटे प्रार्थना की आज, उसी टाइम बंदा कहेगा बड़ा बंदा प्रार्थना करने वाला। आप किसी को जाके बता दो मैंने, मैंने दो, दो महीने के रोजे रखे, बंदा उसी टाइम कहे बड़े फास्ट रखता यार। आप जाके बता दो मैंने उस विधवा की सहायता की, मैंने चर्च में इतने पैसे के, आपको फल उसी टाइम मिल जाना, उसी टाइम। पर परमेश्वर की, परमेश्वर का कानून क्या? पहले बीज, फिर पेड़ और फिर फल। परमेश्वर उसी टाइम नहीं देता। मेरे ख्याल कोई भी दुनिया में ऐसा बीज नहीं होगा जो रात को बोया कि सुबह फल लगे। है कोई? मैंने नहीं देखा। यह परमेश्वर का कानून नहीं कि आज फल बोया आपने, कल को फल लग गया। परमेश्वर का कानून क्या? पहले आप बीज बोओगे, बीज आपका मरेगा, फिर वो धरती से बाहर आएगा, फिर वो एक पेड़ बनता, फिर उसको फल लगता। कहने का क्या मतलब, आप अगर परमेश्वर के लिए कुछ कर रहे हो तो उसको टाइम लगेगा, उसको टाइम लगेगा। अगर आप उस टाइम की वेट नहीं करते तो पर-, परमेश्वर से फल नहीं आएगा, परमेश्वर से फल नहीं आएगा। इसीलिए अगर चर्च आ रहे हो आप दो साल से या साल से कुछ प्रार्थनाओं के आपके आंसर नहीं मिले तो don't worry. अगर आप प्रार्थना कर रहे हो आपके आंसर नहीं आए तो don't worry. अगर आपने फास्ट रखे तो आंसर नहीं आया तो don't worry. अगर आपने बीज बोया तो फल नहीं आया तो don't worry. अगर तो आपने इंसानों को खुश करने के लिए बोया होता तो उसी टाइम आ जाना था, बल्ले बल्ले आपकी हो जानी है। लेकिन आपने परमेश्वर के लिए बोया तो वो, वो, वो एक प्रोसीजर में है, वो धरती में जाएगा, पेड़ बनेगा ना, वो फल लगेंगे। तो परमेश्वर कभी भी आपको अपने लेवल का फ्रूट आपकी तैयारी के बिना कभी नहीं देता, कभी नहीं देता, कभी नहीं। बाइबल में लिखा याकूब जब अपने ग-, मामा के ग-, घर में जा रहा था और रास्ते में जब सोया उसको सपना आया, तो सपने में उसने देखा कि परमेश्वर के जो स्वर्गदूत हैं वो ऊपर चढ़ रहे और नीचे आ रहे। उसने एक सीढ़ी देखी और उसने पत्थर लेके पत्थर के ऊपर तेल पाया और परमेश्वर से कमिटमेंट की कि परमेश्वर अगर इस रास्ते में तू मुझे सुरक्षित रखे और मुझे सही सलामत अपने घर में लेके आए तो मैं जो कुछ मेरे जीवन में होगा जो तू आशीषित करेगा उसका दसवां हिस्सा मैं तु-, तुम्हें दूंगा। किस चीज का दसवां हिस्सा उसने दिया? बाइबल में लिखा उसने तेल की ऑफरिंग दी, तेल की ऑफरिंग। उसने दर्शन देखा स्वर्गदूतों का, हेवन का दर्शन देखा, तो फल कब मिला? चौदह साल के बाद। चौदह साल के बाद, चौदह साल के बाद उसको अपनी प्रॉपर्टी मिली। पहले सात साल उसने बड़ी बे-, उसकी बेटी के लिए, वो अपने मामा की ल-, बेटी के, दू-, उस दूसरे सात साल उसने छोटी के लिए। तो उस, उसके बाद जब चौदह साल के बाद उसने जो मजदूरी की, छह साल और उस छह साल में उसको फ्रूट मिला, उस छह साल में। क्योंकि परमेश्वर का कानून है, क्यों? पहले वो आपके करेक्टर को बनाता, आपको बनाता, पहले वो आपको अपने लेवल का करता, फिर आपके जीवन में फ्रूट देता। जब यकूब अपने घर से गया था तो एक धोखा देने वाले था। उसने दो बार अपने भाई को ही एक, एक तरह का धोखा दिया। पहले उसने अब दाल की खातर उसका, उसको, उसको भूख लगी थी और उसने उसको दाल देकर उसके पलौठे होने का हक ले लिया। और दूसरी बार उसने जो आशीष उसके भाई को मिलनी थी उसको उसने ले लिया। और बाइबल में लिखा जब वो अपने मामा के घर में गया तब परमेश्वर ने उसको भी धोखा दिलाया। बाइबल में लिखा परमेश्वर उसके साथ था, फिर भी उसको धोखा हुआ। पहले परमेश्वर ने उसके करेक्टर को साफ किया, हर बात जो उसने की थी उसके जीवन में उसने क्लियर की। तो जब परमेश्वर को लगा कि अब ये, अब ये धोखेबाज नहीं रहा, इसने खुद धोखा खा लिया, इसने पश्चाताप कर लिया, अब ये पूरी तरह हार्ट से प्योर हो चुका, तो बाइबल में लिखा चौदह साल के बाद उसकी मजदूरी का उसको रियल में फ्रूट मिलने लगा और परमेश्वर ने उसको सुपरनैचुरली फ्रूट दिया, सुपरनैचुरली फ्रूट दिया। इसलिए अगर आप चर्च में आ रहे हो, आप प्रार्थना भी कर रहे हो, आप रोजे भी रख रहे हो, आप बीज भी दे रहे हो, तो परमेश्वर को अपना काम करने दो अपने जीवन के ऊपर, क्योंकि जब वो ब्लेस करेगा अपने लेवल के हिसाब से आपको ब्लेस करेगा। बाइबल में लिखा जब यकूब वापस आया तो परमेश्वर ने एक तो उसका नाम बदला, उसको, उसका नाम यकूब से इज़राइल, इज़राइल रखा। इज़राइल का मतलब, मतलब परमेश्वर साथ। तो परमेश्वर ने उसके नाम को भी करेक्ट किया, उसके करेक्टर को भी करेक्ट किया। और जब परमेश्वर ने उसको ब्लेस किया, सुपर नेचुरली इतना ब्लेस किया कि वो अपने भाई के साथ, जो अपने खानदान के साथ काम करता था, बिजनेस करता था, भेड़ बकरियाँ पाला, उससे भी ज्यादा ज्यादा ब्लेस था यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। इसीलिए जब आप कुछ, कुछ बो रहे हो परमेश्वर के भवन में, जो अपनी लाइफ में अगर प्रार्थना, रोजे और बीज, तो परमेश्वर ने जैसे लिखाया गुप्त में बो, गुप्त में बो। अगर आप बो के उसको बता रहे हो तो आपको फिर भी फल मिला, मिल रहा, पर परमेश्वर से नहीं मिल रहा, मनुखों से मिल रहा।
बाइबल में बाइबल में लिखा, दूसरी बात, जब आप प्रार्थना करने वाले हो, चर्च आने वाले हो, तो सबसे बड़ी बात, किसी को तुच्छ मत जानो। बहुत सारे लोग परमेश्वर से फल नहीं पाते जब वो मनुखों को खुश करते, और पर दूसरी बात, जब परमेश्वर से फल नहीं पाते जब वो दूसरों को तुच्छ जानते, जब वो दूसरों को तुच्छ जानते। और बाइबल में लिखा, प्रभु यीशु मसीह ने कहा, दो जन प्रार्थना करने के लिए गए। एक ने प्रार्थना की कि परमेश्वर, मैं तो फास्ट भी रखता हूं हफ्ते में दो बार, मैं व्यभिचारी भी नहीं हूं, मैं अन्याय करने वाला भी नहीं हूं, मैं दसवां हिस्सा भी देता हूं, मैं प्रार्थना करने वाला, प्रार्थना भी करता हूं, पर मैं इस चुंगी लेने वाले के जैसा नहीं हूं। दूसरे ने कहा, परमेश्वर मेरे जीवन में कोई अच्छी बात नहीं, मैं पापी हूं, गुनाहगार हूं। बाइबल में लिखा, उसने, उसने छाती पीट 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 के कहा कि परमेश्वर मुझ पर दया कर। तो बाइबल में लिखा, जिसने छाती पीट पीट के परमेश्वर से दया को पुकारा, वो धर्मी बन के घर वापस गया और ब्लेस हुआ यीशु मसीह के सामर्थी नाम में। किसी को कभी भी तुच्छ मत समझो। अगर उसकी प्रेयर लाइफ अच्छी नहीं है, अगर वो पापी है, अगर आप उसको तुच्छ समझते हो, तो आपकी हर चीज परमेश्वर के सामने व्यर्थ है, व्यर्थ है। मैं आपके लिए बाइबल से पढ़ूंगा। लूका की इंजील उसकी 18 की 9। उसने उनसे जो अपने ऊपर भरोसा रखते थे कि हम धर्मी हैं और दूसरों को तुच्छ जानते थे, ये दृष्टांत कहा। दो मनुष्य मंदिर में प्रार्थना करने के लिए गए, एक फरीसी था, दूसरा चुंगी लेने वाला। फरीसी खड़ा होकर अपने मन में यूं प्रार्थना करने लगा, हे परमेश्वर, मैं तेरा धन्यवाद करता हूं कि मैं दूसरे मनुष्यों के समान अंधेर करने वाला, अन्यायी और व्यभिचारी नहीं, और ना चुंगी लेने वाले के समान हूं। मैं सप्ताह में दो बार उपवास रखता हूं, मैं अपनी सब कमाई का दसवां अंश भी देता हूं। परंतु चुंगी लेने वाले ने दूर खड़े होकर स्वर्ग की ओर आंखें उठाना भी ना चाहा, वरन अपनी छाती पीट पीट कर कहा, हे परमेश्वर, मुझ पापी पर दया कर। मैं तुमसे, मैं तुमसे कहता हूं कि वह दूसरा नहीं परंतु यही मनुष्य धर्मी ठहराया जा ठहराया जाकर अपने घर गया, क्योंकि जो कोई अपने आप को बड़ा बनाता वह छोटा किया जाएगा, जो अपने आप को छोटा बनाता वो बड़ा किया जाएगा।
बाइबल में लिखा, अगर आप दूसरों को तुच्छ जानते हो कि ये पापी है, मैं पवित्रताई में हूं, तो एक पापी को प-, परमेश्वर के सामने धर्मी बनने के लिए कुछ सेकंड लगते हैं। कभी भी अपने रोजों का, कभी भी अपनी पवित्रताई का, कभी भी अपनी प्रार्थना का, कभी भी अपनी अच्छे होने का ढिंडोरा मत पीटो, क्योंकि परमेश्वर के सामने एक सबसे बड़ा पापी जो व्यभिचारी है, जो अन्याय करने वाला, जो जिसने कभी प्रार्थना नहीं की, जिसने कभी रोजा नहीं रखा, जिसने कभी दसवां हिस्सा नहीं दिया, जब वो परमेश्वर के सामने आके दस सेकंड में ये कहेगा कि परमेश्वर मैं पापी हूं, मुझ पर दया कर, तो आपसे बेटर परमेश्वर के सामने धर्मी होगा। इसीलिए किसी को तुच्छ जानना सबसे बड़ा पाप मैं समझता हूं। एक मूर्ति पूजा सबसे बड़ा पाप है पर परमेश्वर की नजर में, और दूसरा पाप है तुच्छ जानना, किसी को तुच्छ जानना। और बहुत सारे लोग इसलिए वो ब्लेस नहीं हो पाते। एक तो जब वो प्रार्थना करते हो करते मनुखों को दिखाने के लिए प्रार्थना करते, जब वो रोजे रखते मनुष्यों को दिखाने के लिए रोजे रखते, जब वो बीज डालते मनुष्यों को दिखाने के लिए बीज डालते, और वो जब पवित्रता ही रखते तो लोगों को तुच्छ जानते। इसीलिए कई लोग दस साल हो गए चर्च में जाते हुए, बीस साल हो गए अच्छे चर्चों में जा रहे हैं, अच्छा वचन भी सुन रहे, लेकिन आज तक उनके जीवन में वो आशीष नहीं, वो बढ़ना और फूलना नहीं जो परमेश्वर चाहता। जब तक आप परमेश्वर के सामने धर्मी नहीं ठहरते, परमेश्वर की नजर में धर्मी नहीं ठहरते, तब तक आप बढ़ नहीं सकते। अभी मैंने आपको पढ़ के बत-, पढ़ के बताया कि वो प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा, उसने क्या, उसने उनसे जो अपने ऊपर भरोसा रखते और हम धर्मी हैं। कुछ लोग अपने ऊपर भरोसा रखते, वो कहते हम धर्मी हैं, हम रोजा रखते, हम च-, दो घंटे प्रार्थना करते रोज, हम हफ्ते में दो बार रोजे रखते, हम चर्च जाते, बीज डालते। वो चर्च में आएंगे, ऐसे आएंगे कि उनसे जैसा कोई है ही नहीं। कभी भी परमेश्वर आपको आपकी नजर से नहीं देखता।
अगर आप चाहते हो कि परमेश्वर से आपके जीवन में फल आए, पिता से आपके जीवन में फल आए, तो पिता की नजर में आपको धर्मी बनना पड़ेगा। तो पिता की नजर में धर्मी कौन ठहरता? जो धर्म के काम तो करता लेकिन उसका ढिंडोरा नहीं पीटता। वो मनुष्यों के लिए नहीं करता, वो परमेश्वर के लिए करता। वो दिखाने के लिए नहीं करता, पर वो गुप्त में करता, वो गुप्त में करता। वो प्रार्थना करता, गुप्त में करता। वो बीज बी-, बीज बोता और गुप्त में करता। और वो सब कुछ करने के बाद किसी को तुच्छ नहीं समझता, नीचा नहीं समझता। क्योंकि बाइबल का कानून क्या है कि जब भी तुम दूसरे से बात करो, दूसरे की उन्नति का कारण बनो। ये नहीं कि आप किसी अच्छे चर्च में जा रहे तो आप दूसरों को तुच्छ समझो। नो, आपको बाइबल ज्यादा आती है, आप दूसरों को तुच्छ समझो। आप ज्यादा प्रार्थना करने वाले दूसरों को तुच्छ समझो। आप ज्यादा फास्टिंग करने वाले आप दूसरों को तुच्छ समझो। आप ज्यादा बोने वाले दूसरों को तुच्छ समझो। आपका करेक्टर सही है, आप दूसरों को तुच्छ समझो। पूरी बाइबल पढ़ के देख लो, कोई भी एक, कोई भी करेक्टर जो पू-, पूरी बाइबल में किसी ना किसी के जीवन में कोई ना कोई, कोई ना कोई कमी थी। सिर्फ डैनियल और यू-, यूसुफ एक, दो, दो ऐसे इंसान हैं जिनके जीवन के लिए बाइबल नहीं बोलती, पर हर इंसान, चाहे याकूब हो, चाहे उसके बारह बेटे हो, उनमें ग्यारह में कमियां थी। कोई व्यभिचारी था, कोई, को, कोई, कोई कत, कत, कत्ल करने वाला था। यहूदा जिसके, जिसके गोत्र से प्रभु यीशु मसीह का जन्म हुआ, यहूदा ने यूसुफ को पहले बीस रुपयों में बेच दिया था। बाद में उसी के खानदान यहूदा इस्करियोती ने यीशु मसीह को तीस रुपयों में बेच दिया। और कभी भी दूसरे को तुच्छ मत समझो। आप प्रार्थना करने वाले हो, वेरी गुड। जब आप मनुष्यों को दिखाने के लिए ये काम करोगे तो फल मिलेगा आपको। कहां से? मनुष्यों से। और अगर आप दूसरों को तुच्छ समझते फिर भी परमेश्वर से फल नहीं मिलेगा। इसीलिए मैं समझता हूं, जो, जो मैं, मैंने जो बाइबल पढ़ी कि सबसे बड़ा पाप जो पवित्र बाइबल में मूर्ति पूजा, और उसके बाद जो पाप है वो तुच्छ जानना। अगर आप मूर्ति पूजा नहीं कर रहे, आप व्यभिचारी नहीं हो, आप दान देने वाले हो, आप प्रार्थना करने वाले, करने वाले हो, आप लोगों सारा कुछ करने वाले हो, लेकिन अगर आप तुच्छ समझते हो दूसरे को, तो परमेश्वर की नजर में आप धर्मी हो नहीं। तो जब तक आप धर्मी नहीं, तब तक परमेश्वर आपको बढ़ा नहीं सकता। ये कंडीशन है। बाइबल में लिखा, मैं आपके लिए पढ़ूंगा उत्पत्ति में उत्पत्ति सात मैं ही पढ़ूँगा आपके लिए। तब यहोवा ने नूह से कहा, तू अपने सारे घराने समेत जहाज में जा, क्योंकि मैंने इस समय के लोगों में से केवल तुझी को अपनी दृष्टि में धर्मी पाया। और बाइबल में उसकी नौ में लिखा, फिर परमेश्वर ने नूह और उसके पुत्रों को आशीष दी और उनसे कहा, फूलो फलो और बढ़ो और पृथ्वी में भर जाओ। अगर आप बढ़ना चाहते हो परमेश्वर से, अपनी कोशिश से नहीं, अपनी जिंदगी के आनंद में, अपने रिलेशनशिप में अगर आप बढ़ना चाहते हो, अपनी हेल्थ में अगर आप बढ़ना चाहते हो, अपने बिजनेस में आप बढ़ना चाहते हो, अपनी जॉब में आप बढ़ना चाहते हो, किसी भी एरिया में, तो सबसे बड़ी कंडीशन क्या, आपको परमेश्वर के सामने धर्मी बनना पड़ेगा और परमेश्वर के सामने धर्म के काम करने पड़ेंगे। आपको प्रार्थना करनी पड़ेगी और गुप्त में प्रार्थना करनी पड़ेगी। आपको फास्ट रखने पड़ेंगे, वो भी गुप्त में रखने पड़ेंगे। आपको बीज बोना पड़ेगा, वो भी गुप्त में बोना। और उसके बाद अपने आप को छोटा समझना पड़ेगा। बाइबल में साफ लिखा, अपने आप को दू, दूसरों को अपने से उत्तम जानो। जब तक आपका स्वभाव ये नहीं होता कि दूसरा मुझसे उत्तम है, तब तक आप रियल में धर्मी नहीं बन सकते। तो जब तक आप धर्मी नहीं बनते तब तक आप बढ़ नहीं सकते, तब तक आप बढ़ नहीं सकते। इसलिए आपको अपने ऊपर काम करना पड़ेगा। आपको, आपको अपने बढ़ने के पहले, ये प्रार्थना करने से पहले कि परमेश्वर मेरे बिजनेस को बढ़ा, परमेश्वर मुझे जॉब में तरक्की दे, परमेश्वर मुझे फाइनेंस में तरक्की दे, परमेश्वर मेरे घर में शांति आए, परमेश्वर मैं बाहर चला जाऊँ, इन प्रार्थनाओं से पहले आपको यह प्रार्थना करनी पड़ेगी कि परमेश्वर मैं जो भी काम करूँ मैं तेरे लिए करूँ और दूसरों को अपने से ज्यादा उत्तम समझूं। अगर आपकी प्रार्थना यह होगी कि परमेश्वर मुझ पर अनुग्रह कर कि मैं हर किसी को अपने से ज्यादा उत्तम समझूं, तो बाइबल में लिखा फिर आप, आप आपकी पवित्रता ही, आपका दसवंध, आपके रोजे, आपकी प्रार्थना का जो फल है वो परमेश्वर से आएगा और हंड्रेड परसेंट आप बढ़ोगे, फूलोगे और धरती को भरोगे यीशु मसीह के सामर्थी नाम में। मैं क्या भरोगे यीशु मसीह के सामर्थी नाम में। इंग्लिश में लिखा, be fruitful and multiply and fill the earth.
Fill the earth. परमेश्वर चाहता कि आप मल्टीप्लाई हो, फ्रूटफुल हो, आप बढ़े, आपका बिजनेस बढ़े, आपकी जॉब बढ़े, आपके जीवन में आनंद हो, आपके आ, आपके घर में बच्चे हो, हर चीज चाहता परमेश्वर, आपको बढ़ाना चाहता। लेकिन परमेश्वर अपने वचन का परमेश्वर है, वचन का परमेश्वर है। आपने आ, आपको परमेश्वर के परमेश्वर की दृष्टि में धर्मी बढ़ना पड़ेगा, आपको पवित्रता ही में भी रहना पड़ेगा। आपको परमेश्वर के सामने हर काम जो अच्छा है उसके वचन के अनुसार उसको करना पड़ेगा, और उन कामों को करते हुए किसी को बिना तुच्छ जाने अगर आप परमेश्वर के सामने धर्मी ठहरोगे, जैसे नूह धर्मी ठहरा, पवित्रता ही में रहते हुए, परमेश्वर के कामों को करते हुए, प्रार्थना करते हुए, रोजे रोजों रो, रोजों में रहते हुए, बीज बोते हुए, अपने समय को परमेश्वर के लिए यूज करते हुए और दूसरों को अपने से उत्तम समझते हुए, अगर आप परमेश्वर की नजर में धर्मी ठहरोगे तो हंड्रेड परसेंट बढ़ोतरी आपके जीवन का हिस्सा होगी यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। मैं क्या हिस्सा होगी यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। सब जन खड़े हो जाएँगे, अपने हाथों को उठाओ जल्दी जल्दी, कहो परमेश्वर मुझ पर अनु, पहले माफी मांगो। अगर आपने किसी को तुच्छ जाना तो माफी मांगो सीरियस रीति से, क्योंकि बाइबल में साफ लिखा जब तक आप दूसरों के पाप नहीं माफ करोगे आपके पाप नहीं। पहले दूसरों को माफ करो, अगर किसी ने आपको तुच्छ जाना उसको माफ करो। पहले जिस किसी ने आपको तुच्छ जाना उसको माफ करो, अगर आपने किसी को तुच्छ जाना तो उसकी फिर माफी मांगो। अगर आपने प्रार्थना की लोगों को दिखाने के लिए गुप्त में नहीं की, जैसे परमेश्वर के वचन में लिखा, तो परमेश्वर परमेश्वर के सामने उस पिता के सामने यीशु मसीह के नाम में उस गलती को मानो कि परमेश्वर मुझ पर अनुग्रह कर कि जो भी मैं धर्म का काम करूं तेरी नजर में जैसा है वैसा करूं, ताकि मैं फल तेरी ओर से पा सकूं और मैं वेट कर सकूं जब तक तू फल ना दे मुझे। इस प्रार्थना को करो कि तेरे तुझसे फल पाने के लिए मैं वेट कर सकूं। सब जन सब जन अपने हाथों को उठा के, अपनी आंखों को बंद करके पहले माफी मांगो, परमेश्वर मैं किसी को तुच्छ जाना, नीवा जाना मैंने किसी को, मुझे क्षमा कर। मैंने नीचा जाना, किसी को पापी कहा या कि किसी रीति से मैंने तुच्छ जाना, मुझे क्षमा कर।
और कहो परमेश्वर मुझ पर अनुग्रह कर ताकि मैं धर्म के काम करूं, तेरे सामने धर्मी बनूं, जैसे तेरे वचन में लिखा उसी तरह मैं धर्मी बन सकूं और तेरे फल की मैं वेट कर सकूं। सब जन, सब जन, सब जन अपने हाथों को उठा के, आंखों को बंद करके परमेश्वर से वेट करने के लिए उस ग्रेस को मांगे। परमेश्वर तेरे फल के लिए, पिता परमेश्वर मैं तेरे फल के लिए वेट कर सकूं। आज मुझे तेरे अनुग्रह की जरूरत है परमेश्वर। जैसे नूह ने वेट की, याकूब ने वेट की तुझसे फल पाने के लिए, वैसे मैं वेट कर सकूं। मैं अपने हालातों से ना घबराऊं। जैसे याकूब अपने हालातों से नहीं घबराया, उसके साथ अन्याय होता रहा 20 साल, फिर भी उसने तुझ पर भरोसा रखा और तूने उसे सुपर नेचुरली ब्लेस किया। परमेश्वर मुझ पर अनुग्रह कर ताकि मैं अपने हालातों से ना हारूं, मैं अन्याय से ना हारूं। जैसे याकूब नहीं हारा वैसे मैं भी ना हारूं। मुझ पर अनुग्रह कर, मुझ पर दया कर और मैं उस समय की वेट कर सकूं जब तू मुझे बढ़ाए, जब तू मुझे आशीषित करे, जब तू मुझे आगे लेके जाए, जब तू मुझे फलवंत करे। मुझे वेट करने का अनुग्रह दे। सब जन अपनी हाथों को उठा के, आंखों को बंद करके वेट करने का अनुग्रह मांगे, वेट करने का। कहो परमेश्वर मुझ पर अनुग्रह कर ताकि मैं तेरे समय का इंतजार कर सकूं, मैं तेरे समय का इंतजार कर सकूं परमेश्वर, तेरे समय का इंतजार कर सकूं परमेश्वर। जब तू मुझे बढ़ाना चाहता, जब तू मुझे मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करना चाहता, जब तू मुझे फ्रूटफुल करना चाहता, तब मैं फ्रूटफुल हूं। जब तू मुझे मेरे करैक्टर को सही करना चाहता, तब मैं, तब मैं वेट करूं परमेश्वर। जब मेरे जीवन में अन्याय आए, मेरे जीवन में दुख आए, तब मैं ना घबराऊं, अविश्वास में ना जाऊं परमेश्वर। परमेश्वर मैं वेट करने वाला बनूं, तेरे फल की वेट करने वाला बनूं। जैसे नूह ने वेट की, मैं भी वेट करने वाला बनूं और तेरी नजर में मैं धर्मी ठहरूं, तेरी नजर में मैं धर्मी ठहरूं। मैं मेरी नजर में, मनुखों की नजर में नहीं, बल्कि मैं तेरी नजर में धर्मी ठहरूं। सब जन, सब जन कहे परमेश्वर मैं तेरी नजर में धर्मी ठहरूं, मैं इंसानों की नजर में अच्छा ना ठहरूं, बल्कि तेरी नजर में धर्मी ठहरूं, तेरी नजर में धर-, धर्मी ठहरूं।
जैसे नूह ने अपने आप को साबित किया कि वो धर्मी है, ऐसे मैं अपने आप को तेरी नजर में साबित कर सकूं कि मैं धर्मी हूं। और मैं जानता हूं जब मैं तेरी नजर में धर्मी ठहरूंगा तब मैं बढ़ूंगा अपनी जिंदगी के हर एरिया में, तब मैं मल्टीप्लाई होऊंगा, तब मैं फ्रूटफुल होऊंगा और तब मैं रियल में ब्लेस होऊंगा। यीशु मसीह के सामर्थी नाम में मांगते हैं। और आज से वेट करना परमेश्वर के फल की। आप प्रार्थना कर रहे हैं, आप चर्च जा रहे हैं, आप रोजे रख रहे हैं, आपने बीज बोया, तो आपकी कोई प्रशंसा नहीं हो रही, तो don't worry, घबराना नहीं। मनुखों की तरफ नहीं ध्यान देना कि मनुष्य क्या कह रहे हैं। आपको मनुष्य की प्रशंसा नहीं चाहिए। और ये हंड्रेड परसेंट तय है कि जब आप प्रभु के पीछे जाओगे कि मनुष्य आपको देखेंगे, तो आपने मनुष्यों की तरफ नहीं जाना। मनुष्य आपके लिए अन्याय करे, आपको कुछ भी करे, इस बात की आप चिंता नहीं करनी। ਲੋਕੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੇਖਣਾ। ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਅਯ- ਯਾਕੂਬ ਨਾਲ ਅਨਿਆਏ ਕੀਤਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ? ਉਹਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣਾ ਲੋਕੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ, ਇੰਨੇ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਚਰਚ ਜਾਂਦਿਆਂ, ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਨੋ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਸ਼ੀਸ਼ਿਤ ਕਰੇਗਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕਰੈਕਟਰ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਵੇਟ ਕਰਿਓ। ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮਨੁ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੰਨੋਗੇ, ਲੋਕਾਂ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਬਾਏ ਬਾਏ ਕਰ ਦੋਗੇ, ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਮਿਲ ਜਾਣੀ ਆ। Don't worry, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਦੇਣੀ, ਪਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਵੱਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿ ਜਾਣਾ। ਫੈਸਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਆ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮਨੁੱਖਾਂ ਤੋਂ ਫਲ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੋਂ ਫਲ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਤੇ ਜੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੋਂ ਫਲ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੇਟ ਕਰਿਓ, ਉਹ ਫਲ ਇੰਨਾ ਉੱਤਮ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਹੋਏਗਾ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਸਾਮਰਥੀ ਨਾਮ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਹੋਏਗਾ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਸਾਮਰਥੀ ਨਾਮ ਵਿੱਚ। ਯਾਕੂਬ ਨੇ ਵੇਟ ਕੀਤੀ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹਦਾ ਫਲ ਹੈਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ? ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਹੈਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਅੱਜ ਤੱਕ? ਕਿੰਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਹਨੇ ਤੇ ਹਮਲੇ ਕੀਤੇ, ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਬਰਬਾਦ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਸ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਕਰੇਗਾ, ਆਪਣਾ ਅੰਸ਼ ਤੇ ਆਪਣੀ ਧਾਰਮਿਕਤਾ। ਨੈਵਰ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋ ਜੇ, ਲੜਾਈਆਂ ਲੱਗ ਜਾਣ, second world war, third world war, ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋ ਜੇ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਆਪਣੀ ਅੰਸ਼ ਤੇ ਆਪਣੀ ਧਾਰਮਿਕਤਾ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਗਾ, ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਨੂਹ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਸਿਰਫ ਉਹ ਤੇ ਉਹਦੇ ਤਿੰਨ ਮੁੰਡੇ ਸਿਰਫ ਧਰਮੀ, ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਪਾਪੀ ਸੀ। ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਧਾਰਮਿਕਤਾ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਹੋਣ ਦਿੱਤੀ। ਮੈਂ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਅੰਸ਼ ਹਾਂ, ਤੇ ਜੋ ਕੁਝ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋ ਜੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਆਪਣੀ ਅੰਸ਼ ਤੇ ਧਾਰਮਿਕਤਾ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇ, ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਜਿਹੜੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਇਦਾਂ ਦੇ ਬਾਈਬਲ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਟ੍ਰਿਪਲ ਸਿਕਸ, ਟ੍ਰਿਪਲ ਸਿਕਸ ਬਾਰੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਟ੍ਰਿਪਲ, ਟ੍ਰਿਪਲ ਸਿਕਸ ਆਏਗਾ ਤਾਂ ਮਸੀਹ ਲੋਕਾਂ ਤੇ ਬਹੁਤ ਅਨਿਆਏ ਹੋਣਗੇ। ਵੱਖ-ਵੱਖ ਰੈਵਲੂਸ਼ਨ ਆ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਦਾਸਾਂ ਦੇ, ਪਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ ਦੱਸਦਾ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੰਸ਼ ਆ ਜਾਂ ਅੰਸ਼ ਕਹਿ ਲਓ, ਉਹਦਾ ਬੀਜ ਤੇ ਉਹਦੀ ਧਾਰਮਿਕਤਾ ਕਦੀ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ, ਕਦੀ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ। ਬੋਲੋ, ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਬੀਜ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਵੰਸ਼ ਹਾਂ, ਔਰ ਮੈਂ ਧਰਮੀ ਹਾਂ, ਔਰ ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਦੀ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਊਂਗਾ, ਮੈਂ ਕਦੀ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਊਂਗਾ। ਮੇਰਾ ਵੰਸ਼ ਵਧਦਾ ਜਾਏਗਾ ਜਦ ਤੱਕ ਧਰਤੀ ਬਣੀ ਰਹੇਗੀ। ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਸਾਮਰਥੀ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਹਿਸਟਰੀ ਆ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਨਾ ਧਾਰਮਿਕਤਾ ਖਤਮ ਹੋਣ ਦਿੱਤੀ। ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਪ ਵਧਿਆ, ਪਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਧਾਰਮਿਕਤਾ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਹੋਈ। ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਬਹੁਤ ਲੜਾਈਆਂ ਲੱਗੀਆਂ, ਬੜਾ ਕੁਝ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਅੰਸ਼ ਨੂੰ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੱਤਾ, ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੱਤਾ। ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਉਠਾਓ। ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮੇਰੇ ਤੇ ਅਨੁਗ੍ਰਹਿ ਕਰ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਕਦੀ ਵੀ ਸਮਝੌਤਾ ਨਾ ਕਰਾਂ, ਬਲਕਿ ਤੇਰੇ ਵਚਨ ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਰੱਖਾਂ।
और वीडियोस देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel David Masih Ministries. परमेश्वर के वचन का आनंद लेने के लिए अभी फॉलो कीजिए हमारे Facebook page the church of wisdom and glory.